आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, the question is the difference between the quotient obtained on dividing 32,456 by 24 and 46,951 by 83 is। तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन का डिफरेंस बताना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे 32,456 को डिवाइड करेंगे 24 से, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आएगा 24 वन ज़ा 24, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, माइनस करके 6 आएगा और ये वाला 4 नोट डाउन कर लेंगे। देन उसके बाद तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 8 और ये 4 नोट डाउन करेंगे। देन उसके बाद 24 थ्री ज़ा 72 होता है, सब्ट्रैक्ट किया यहाँ पे तो यहाँ पे कितना आ गया 12 और ये 5 नोट डाउन किया। देन हमें पता है कि 24 5 ज़ा 120 होता है, अगेन सब्ट्रैक्ट किया तो यहाँ पे आ गया 5 और ये 6 नोट डाउन कर लिया। देन उसके बाद 24 टू ज़ा जो होता है वो होता है 48, तो यहाँ पे सब्ट्रैक्ट किया तो रिमाइंडर कितना आ गया 8 आ गया। तो यहाँ पे जो क्वोशेंट आ रहा है वो कितना आ रहा है, क्वोशेंट 1 है 1352, ठीक है। अब इसके बाद किसको डिवाइड करने के लिए बोला गया है, बोला गया है 46,951 को डिवाइड करना है 83 से। तो यहाँ पे हमें पता है कि 83 फाइव सा होता है 415, ट्रैक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 54 और ये 5 को नोट डाउन कर लेंगे। देन हमें पता है कि 83 सिक्स सा होता है 498, यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आ जाएगा 47 और ये 1 नोट डाउन कर लेंगे अगेन। देन उसके बाद 83 फाइव सा 415 होता है, यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो रिमाइंडर आ जाएगा 56 और यहाँ पे जो क्वोशेंट आ रहा है हमारा, जिसे हम Q2 से रिप्रेजेंट करेंगे, वो कितना आ रहा है 565 आ रहा है। हमें यहाँ पे क्वोशेंट का डिफरेंस फाइंड आउट करना है, तो therefore required difference is equal to Q1 minus Q2 होगा। तो Q1 कितना आया है 1352 माइनस Q2 है 565। तो यहाँ पे जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ रहा है 787। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 787। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।